इस वीडियो में हम बात कहने वाले हैं IPB के अंदर अगर किसी वज़े से हम अपने MPIN का अगर reset करते हैं अपना PIN या फिर use करते हैं अपना तो इस तरीके से लिखा वाता है अपना PIN लगाते हैं जैसे के मान के चिलिए पिन है हमारा A लेकर A से लेकर A88 हो गए ठीक है अब future में हमने B88 डाल दिया ठीक है तो उसके बाद हम actually में C का format डालना चाहिए हमें लेकिन हम डालते हैं past वाला यानि कि A जो होता है A का पासवर्ड हमने डाला था तो वो इस तरीके से दिखाने लग जाता है तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम past वाला जो MPN होगा कभी हमने डाला होगा जो मतलब पहले हम डाल चुके हैं बना चुके हैं banking हर website पर यही से issue create हुआ हुआ रहता है banking की जो भी application रहती है आप उसमें एक दफ़े बनाने के बाद दुबारा नहीं बना सकते हैं ठीक है आपको हमेशा ही different बनाना पड़ेगा तो यह रहता है इसका matter सारा का सारा यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा अगर देखे समझ में आ गया है तो वीडियो को आप like कर दीजेगा और चैनल को subscribe भी कर दीजेगा मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए bye and take care